सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel career Gyan पर। एक बार फिर हम लेकर आए हैं आपके लिए कांस्टेबल और SI यानी कि सब-इंस्पेक्टर की एक और बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर। जी हाँ दोस्तों, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि भारतीय कर्मचारी चयन आयोग ने एक नया नोटिस जारी किया है, जिसके तहत वे कांस्टेबल और सब-इंस्पेक्टर के खाली पदों को भरने जा रहे हैं। 6000 से ज़्यादा खाली पद हैं जिन पर आप सभी कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हो। कम से कम बारहवीं पास कैंडिडेट्स इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए एलिजिबल है। ऑल इंडिया की वैकेंसीज हैं, सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स भारत के किसी भी राज्य से इस भर्ती पर last date से पहले पहले आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए, कितनी यहाँ पर एग्जैक्ट नंबर ऑफ वैकेंसीज है जिनके लिए आप आवेदन कर सकते हो, कितनी सैलरी आपको सक्सेसफुली रिक्रूट होने के बाद प्रोवाइड की जाएगी, क्या यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है जिसके तहत आपका चयन किया जाएगा, क्या डेट है जिससे पहले पहले आप आवेदन कर सकते हो और कैसे आवेदन कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। Haryana Staff Selection Commission के अंदर ये भर्ती निकली है, जहां पर पोस्ट का नाम है कांस्टेबल। मेल कांस्टेबल की पोस्ट के लिए 5000 खाली पद है और फीमेल कांस्टेबल की पोस्ट के लिए 1000 खाली पद हैं। सब-इंस्पेक्टर मेल के लिए 400 खाली पद हैं। तो टोटल इस प्रकार से यहाँ पर 6400 खाली पद है जिन पर आप सभी कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हो। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट्स का कम से कम बारहवीं क्लास पास होना जरूरी है कांस्टेबल की पोस्ट पर आवेदन करने के लिए, और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री का होना जरूरी है सब-इंस्पेक्टर की पोस्ट पर आवेदन करने के लिए। एज लिमिट यहाँ पर आपकी 18 से 25 साल कांस्टेबल की पोस्ट के लिए रखी गई है और 21 से 27 साल सब-इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए रखी गई है, जिसकी गणना 1 जून 2019 से की जाएगी। सैलरी यहाँ पर आपको रुपये इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ के बीच में कांस्टेबल की पोस्ट के लिए प्रोवाइड करा दी जाएगी और रुपये पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ सब-इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए पर मंथ के हिसाब से प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर बात की जाए तो एप्लीकेशन फ़ीस आप पोस्ट वाइज और कैटेगरी वाइज जमा करा सकते हो। जैसे कि कांस्टेबल मेल कैंडिडेट्स के लिए जनरल और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है। वहीं reserve category constable male candidates के लिए केवल पच्चीस रुपये आवेदन शुल्क है। कांस्टेबल फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जनरल और ओबीसी के लिए पचास रुपये आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है और रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए केवल पंद्रह रुपये आवेदन शुल्क है। सब-इंस्पेक्टर मेल की पोस्ट के लिए जनरल और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए 150 आवेदन शुल्क निर्धारित है और रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए केवल पैंतीस रुपये आवेदन शुल्क है। सब-इंस्पेक्टर फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जनरल और ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए पिछहत्तर रुपये आवेदन शुल्क है और रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए केवल अट्ठारह रुपये आवेदन शुल्क है। ये आवेदन शुल्क आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों वे से जमा करा सकते हो।
सिलेक्शन यहाँ पर आपका written test, computer based test और फिजिकल टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो इस भर्ती पर आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट 12 जून 2019 है। वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट की अगर बात की जाए तो वो 26 जून 2019 है। फीस आप 28 जून 2019 से पहले पहले जमा करा सकते हो। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को Haryana Staff Selection Commission की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है W W W dot H S S C dot G O V dot in. इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट ओपन करके पूरी डिटेल उसमें से रीड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट खुल जाएगा। ये इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है। यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके रीड कर सकते हो और पूरी डिटेल आपको यहाँ पर विस्तार पूर्वक रीड करना जरूरी भी है। देन उसके बाद ही आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए लिंक भी आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए अप्लाई ऑनलाइन का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए ऑनलाइन पोर्टल खुल जाएगा। ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का ऑनलाइन पोर्टल है, जिसके माध्यम से आप सिंपली इस भर्ती पर लास्ट डेट से पहले पहले आवेदन कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको लॉगिन करना है और एप्लीकेशन फॉर्म को भरकर लास्ट डेट से पहले पहले सबमिट कर देना है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों अगर अब भी आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और अंत में दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आपके लिए ऐसी ही बिग रिक्रूटमेंट्स की अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।